हेलो बच्चों, कैसे हो आप? बच्चों, ये आपकी हिंदी की क्लास है और आज हम एक नया व्यंजन बनाना सीखेंगे, थ। ये है व्यंजन थ और हम पहले देख लेते हैं कि थ से कौन-कौन से शब्द स्टार्ट होते हैं। ये आपकी हिंदी की बुक है और पेज नंबर है सेवेंटी एट और व्यंजन है थ। थ से थन, थ से थाली जिसमें हम खाना खाते हैं, थ से थर्मस इसमें हम पानी और दूध रख सकते हैं, थ से थैला, थैले में हम कुछ भी फ्रूट्स या बाज़ार से सामान लेकर आ सकते हैं। तो थ से थर्मस, थ से थन, थ से थैला, थ से थाली, थ से थोड़ा और थ से थकान। जब हम बहुत गेम्स खेल लेते हैं तो हमें थकान होने लगती है। अब आइए देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। बच्चों, इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो पहले हम एक स्मॉल सर्कल बनाएंगे, फिर हम एक बाहर की तरफ कर्व लाइन बनाएंगे, फिर उसी कर्व लाइन को ऊपर की, पीछे की तरफ ले जाके उसको ऊपर बिना पेंसिल हटाए ऊपर लेके जाएंगे, लाइन को नीचे लेकर आएंगे और एक स्लीपिंग लाइन खींचेंगे। दोबारा से देखते हैं। फिर एक हम छोटा सर्कल बनाएंगे, एक छोटा कर्वी लाइन बाहर की ओर जाता हुआ, फिर उसी लाइन को, कर्व लाइन को हम अंदर की तरफ लेके आएंगे, बिना पेंसिल उठाए हम उस लाइन को ऊपर लेके जाएंगे, नीचे लेकर आएंगे और एक हम स्लीपिंग लाइन बनाएंगे। यह बन गया हमारा व्यंजन थ। तो बच्चों, अब इसको हम बुक में बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। इन डॉट्स को जोड़ते हुए पहले हम एक छोटा सर्कल बनाएंगे, फिर उसी कर्व लाइन को बाहर की ओर ले जाके कर्व लाइन को पीछे की ओर ले जाएंगे, बिना पेंसिल उठाए ऊपर, नीचे और एक स्लीपिंग लाइन। दोबारा से देख लेते हैं। एक छोटा सर्कल, एक कर्व लाइन बाहर की ओर, उसी कर्व लाइन को पीछे की ओर, बिना पेंसिल उठाए ऊपर, नीचे और ऊपर स्लीपिंग लाइन। एक बार और देख लेते हैं। एक छोटा सा सर्कल, बाहर की ओर कर्व लाइन, फिर उसी को पीछे ले जाते हुए कर्व लाइन को बिना पेंसिल उठाए ऊपर, फिर नीचे लेके आएंगे लाइन को और ऊपर स्लीपिंग लाइन। इसी तरह से हमें ये पूरा बनाना है। देखिए, यानी हमें एक छोटा सा सर्कल बनाना है, एक कर्व लाइन बाहर, उसी कर्व लाइन को पीछे ले जाते हुए बिना पेंसिल उठाए ऊपर, नीचे और ऊपर स्लीपिंग लाइन। दोबारा से देख लेते हैं। एक स्मॉल सर्कल, एक कर्व लाइन बाहर, उसी कर्व लाइन को पीछे की ओर ले जाना है, बिना पेंसिल उठाए एक स्टैंडिंग लाइन खींचनी है और ऊपर स्लीपिंग लाइन। ये बन गया हमारा थ।
सो चिल्ड्रन, ये एक्टिविटी आपको करनी है, चित्र बनाने हैं। चित्र आपको एक थाली का यहाँ पे बनाना है और एक थैले का यहाँ पे आपको चित्र बनाना है। तो बच्चों, ये आपका होमवर्क है, आपका गृह कार्य है जो आपको आपकी हिंदी की नोटबुक में कंप्लीट करना है और इसकी फ़ोटो लेके आपको टीचर को भेजना है। बाय बाय बच्चों, have a nice day.